वेल्कम टॉक्टर सिंद्या एंड आई एम योर होस्ट दादा बार्टेंडर फ्रेंज आज का वीडियो में हम लोग जानेंगे यह जो दो प्रोसेस है इससे ही बनता है आपका राम, जीन, विस्की, वाटका, टकीला, ब्रेंडी, बियर सब कुछ यानि इस दो प्रोसेस को एप्लाई करके बनता है अलकोहॉल अब यह तो प्रोसेस जो है यह कभी-कभी बहुत कम्प्लिकेड़ होता है अगर हम लोग उसको ठीक-ठाक से नहीं समझ पाते है तो अकसर काफी वीडियो में आपको दिख जाएगा यह प्रोसेस को डिस्क्राइब करते हुए मगर आज मैं आपको समझाओंगा बहुत सरल भासा में कि क्या है फर्मेंटेशन और क्या है डिस्टिलेशन ध्यान से देखिएगा यह बहुत इंपोर्टेंट है अगर आप इफिन भी इंडस्टी से बिलॉंग करते हैं या आप बार्टेंडर है साथ साथ अगर आप विस्की इंथिस्यास भी है तो प्लीज देखिएगा यह वीडियो बहुत इंपोर्टेंट एक वीडियो है चले पहले बात करते है कि वाट इस फर्मेंटेशन फर्मेंटेशन is a metabolic process in which process yeast react on sugar and sugar convert into alcohol and co2 that is called basically a fermentation यह जो process है यह process में particular कोई भी sugar containing product को yeast के साथ combine किया जाता है और उसके बाद उसको ferment किया जाता है अब उस fermentation के बाद जो final product आता है वो है actually ethyl alcohol और यह जो ethyl alcohol है यही है consumable alcohol जो हम लोग usually consume करते है वो है ethyl alcohol अब थोड़ा सा और in-depth समझते है कि यह काम कैसे करता है जब भी कोई भी sugar containing product में आप yeast को दे देते हो तो yeast क्या है? yeast है micro organism जब इसको आप देते हो तो yeast का काम है उस sugar को खाना मतलब खाता रहता है अब जब जब वो खाता रहता है तब दब वो उल्टिया भी करता रहता है और जब जब वो उल्टिया करता रहता है तब वो alcohol generate होता है मतलब आपको बदबूदार एक concentrate मिलता है उसी को बोलता है basically alcohol तब भी वो filter नहीं होता है filter बाद में क्या जाता है पहले समझ लेते हैं कि क्या है natural fermentation ये है example of natural fermentation देखिए मैंने ये जो apple रखा है देखिए ये fermented हो चुका है मतलब ख़ड़ाब हो चुका है अब ये कैसे हुआ एकदम simple है कि ये जो apple है इसमें है sugar और sugar को आप ऐसे रख दोगे तो इसमें जो air में oxygen है वो पहले उसमें एटक करेगा साथ में जितना भी bacteria है वो उस sugar में एटक करेगा और जैसे वो एटक करेगा तो automatically sugar जो है वो खराब होने लगता है इसी प्रोसेस को बड़ा प्रोजेक्ट के साथ अगर किया जाता है तब जगके आपको मिलता है genuine alcohol तो और गहरा इसे आपको समझाते है कि मान लीजिए आपके पस अंगूर है जैसे कि मेरे पास ये देखिए अंगूर मैंने crush करके रखा हूँ और इसमें तुनादा juice भी निकल के आया है ये देखिए actually wine जो बनता है ये अंगूर का रस से बनता है आप सबको तो मालूम है अगर मैं इसको ferment करना चाहूँगा तो मैं ऐसे ही खुला रख सकता हूँ ये कुछ दिन बाद automatically wine बन जाएगा अब मैं आपको बताता हूँ कि ये process कैसे काम करता है सरल भासा में मान लिजिये मैं अंगूर का ही example ले रता हूँ अंगूर का अपने smash किया और एक टब में रख दिये और उसमें natural breweries yeast को डाल दिये अब ये yeast क्या कड़ेगा वह जो अंगूर का руस है यनि शुगर है उसको खाने लगेगा यिस्ट का नेचर है शुगर को खाना तो वह natural process है शुगर को खाने लगेगा और जब जब खाता रहेगा वह उल्टिया दिया भी करता रहेगा क्योंकि वह एक natural process है इस्ट खाता रहेगा जब तक उसमें शुगर है तब तक वो खाता रहेगा और जब शुगर बिलकुल खतम हो जागा आपका अंगूर में तब वो इस्ट भी खतम हो जाएगा तब जाके और फर्मेंटेशन नहीं होगा यह जो entire process है यह इसी को बोलता है fermentation process और इसी से alcohol को अचिव किया जाता है अब ये process जब खतम होता है तब आपको जो final product मिलता है उसका alcohol percentage हो सकता है 5 से 15% तक यह है natural process से आपका alcohol बनना जैसे कि example के तो मैं बताऊंगा कि beer, beer बनता है ये malted barley से और ये barley से बनता है, अब barley में तो sugar नहीं है, आप देख सेको कितना tight एक product है, मगर इसलिए barley को soak किया जाता है, यानि भीगोया जाता है 3-4 दिन के लिए, अब जब barley पूरा भीग जाता है, तब ये फुल जाता है, और इसमें काफी enzyme भी आ जाता है, तब जाके उसको fermented किया जाता है, सुखा के, तो बहुत सरा process है, जिसको fermentation किया जाता है, fermentation का मतलब simple है कि alcohol को generate करना, अब ये question आता है, कि मान लीजिए मैंने एक product को alcohol में convert कर दिया, तो उसका percentage of alcohol जो है, वो है around 9% of alcohol, तो वो विस्की में जब जाएगा, या राम जीन वाटका में जब जाएगा, वो 40% कैसे होगा, मतलब मैं अगर example की तोर के बोलू, जैसे कि मेरे पस विस्की है, ये विस्की में जो alcohol percentage है, वो आपको दिखता है 40% of alcohol, तो 40% of alcohol कैसे होता है, अब यहाँ पर आता है distillation process, distillation process एक ऐसा process है, जहां से alcohol को separate किया जाता है, high volume में ले जाता है, अब आपको समझाता हो कि क्या है distillation process, distillation process जो है, ये दो तरीके से किया जाते है, एक ह बहुत पूराना एक style है, और एक है patent steel method, या column steel method, जो एक quick और advanced तरीका है, दोनों ही तरीके से alcohol को separate किया जाता है, मतलब इसमें जो product है, इसमें से सिर्फ alcohol को निकालना है, तब जाके distillation process को apply किया जाता है, अब distillation process में pot steel method में, जो wash अपने तयार किया था, मतलब ये, ये जो particular product अपने achieve किये थे, जहां पर already alcohol है, fermentation के बाद, मतलब पांच दिन के बाद, जो product अपको मिला है, उसको अपने filter कर लिया, उसके बाद ये liquid है, उसको अपने डाल दिये pot steel के अंदर में, अब जब heat generate होता है, तब वो जो alcohol है, वो जल्दी इभाप परेट होता है, क्योंकि वो जो liquid अपने अंदर में डाला है, वहाँ पर काफी मात्रा में water है, और water से हम लोगों का, जो alcohol है, उसको से परेट करना है, और water जो है, वो इभाप परेट होता है, 100 डिग्री फर्टनाइट में आके, मगर alcohol बहुत पहले ही इभाप परेट होने लगता है, तो क्या होता है, य जैसे ही वो इभाप परेट होके पहुचता है, तुरंत वो liquid में convert हो जाता है, crystal clear liquid में, और उसी को reserve किया जाता है, और उसके बाद आपको जो final product मिलता है, वो around 23 या 20% alcohol, अगर उस alcohol को redistil किया जाए, तो वो 90% alcohol भी होता है, धीरे धीरे उसको redistil करना पड़ता है, मतलब क्लिय कि first distillation के बाद आपको जो product मिलता है, वो ऐसा ही कुछ vodka जैसा product आपको मिलता है, तो यह है distillation process, मतलब एक ऐसा process जहां से alcohol का percentage को high किया जाता है, और water से alcohol को separate किया जाता है, और एक example दूँगा जहां से आपको समझ में आ जाएगा कि क्या है exactly a distillation process, मान लिजिए आप चावल उ अपने चावल दिये और उसमें अपने water भी दिये और चावल उबालने लगा है, काफी उबाल चुका है, चावल almost बन चुका है, आप खाने लाइक भी हो चुका है, उसी time पे मैं आके आपको बोलता हूं कि यह जो आपने चावल बना रहे हैं, इसमें जो पहले आपने crystal clear water जाला था, क्या आप वो water मुझे लौटा सकते हैं, आप सोचेंगे यह कैसे समभव है, है ना, क्यूंकि already वो जो चावल के साथ वो जो water है, वो तो धुंदला बन चुका है, पुरा खड़ाब हो चुका है, जी नहीं, आप कर सकते हैं, कैसे, simple है, जब चावल उबाल रहे है तो भेपर जो है ना, वो उपर की तरफ जा रहा है, आप क्या करना है, आप एक बरतन ले लीजिए, और चावल का उपर में, जहाँ पर भेपर जा रहा है, वहाँ पर पकड़ लीजिए, ऐसे करके, और वो जो बरतन है, उसको आप स्वासर टील्ट कर लीजिए, तो देखि जब आपको आपने जब चावल पकाते हुए इतना सारा पानी डाला था वो आपको इतना मातना मिलेगा मगा क्रिस्टल क्लियर मिलेगा It is called distillation process और इसी को apply करते हुए alcohol companies अपना product को achieve करते है Hopefully ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा या कम से कम अब समझ गए होंगे कि क्या है fermentation process क्या है distillation process अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा Thank you so much for watching this video आएंगे मिलेंगे बहुत जल्द एक नहीं topic के साथ अगर कुछ आपका question है तो please comment में जाके लिएगा Bye Bye and take care